सावन 2022 उपाय। सावन में इन पांच उपायों से दूर होगा घर का Vastu dosh, बरसेगी शिव की कृपा। शिव जी की भक्ति के लिए सावन का महीना सबसे उत्तम माना गया है। श्रावण मास में आने वाले सोमवार में भगवान भोलेनाथ और मां पार्वती की पूजा और व्रत करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और समस्त सुखों की प्राप्ति होती है। सावन का पावन महीना आज यानी 14 जुलाई 2022 से शुरू हो गया है। सावन में शिव बेहद प्रसन्न मुद्रा में होते हैं। चारों ओर काफी ऊर्जा होती है। शास्त्रों में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिनका सावन में उपयोग करने पर घर के Vastu dosh दूर हो सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं कि वह उपाय कौन-कौन से हैं। जैसा कि आप सभी को पता ही है कि शिव जी को जल बहुत प्रिय है। सावन के सोमवार में भगवान भोलेनाथ की पूजा में शिवलिंग पर गंगा जल से अभिषेक जरूर करें। इससे भोलेनाथ जल्द प्रसन्न होते हैं और तमाम परेशानियों से हमें मुक्ति दिलवाते हैं। सावन में पूरे घर में नियमित गंगा जल का छिड़काव करना चाहिए। इससे Vastu dosh खत्म हो जाता है और परिवार में सुख शांति बनी रहती है। इसके अलावा सावन के महीने में उत्तर या पूर्व दिशा में जल स्रोत जैसे आर्टिफिशियल वाटर फाउंटेन यानी कि जिसको फव्वारा कहा जाता है, वह लगाना शुभ माना जाता है। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, नेगेटिविटी दूर होती है, सौभाग्य और समृद्धि में वृद्धि हो जाती है। कलह से बचने के लिए यानी कि गृह कलह से मुक्ति, आरोग्य का वरदान पाना चाहते हैं तो सावन में घर के ईशान कोण में यानी कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन के अंदर सावन के सोमवार के दिन रुद्राभिषेक जरूर कर लें। धन की समस्या यदि आपको सता रही है, आर्थिक संकट को दूर करने के लिए घर की पूर्व दिशा में बेल पत्र का पौधा लगाएं, रोजाना इसमें जल अर्पित करें और शाम को घी का दीपक लगाएं। इससे धन का आगमन होगा और दरिद्र, दरिद्रता नहीं आएगी। यदि विवाह में कोई बाधा आ रही है तो सावन माह में अगर कुंवारी कन्या घर में तुलसी का पौधा लगाए तो जल्द विवाह के योग बनते हैं। तुलसी को सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है। घर की उत्तर दिशा में तुलसी लगाना शुभ माना गया है। तो ये थे कुछ ऐसे उपाय जिसको सावन के महीने में करके आप अपने घर के Vastu dosh को दूर कर सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में जाकर के ओम नमः शिवाय अवश्य लिखिएगा। इससे भगवान भोलेनाथ की कृपा आप पर सदैव बनी रहेगी। मित्रों, वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से बताइएगा और अधिक से अधिक लोगों तक ये वीडियो जरूर पहुंचाइएगा। मिलते हैं ऐसी ही नई जानकारी के साथ, तब तक लिए विदा लेते हैं। नमस्कार।